Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, आरक्षण को लेकर Supreme court ने एक बड़ा फैसला दिया है। Supreme court का कहना है कि जो अमीर और संपन्न हैं उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए। आरक्षण का लाभ जरूरतमंद लोगों को ही मिलना चाहिए, चाहे वो किसी भी श्रेणी का हो। Supreme court ने सरकार को फिर से लिस्ट तैयार करने को कहा है। Supreme court ने यह भी कहा है कि आरक्षण को लेकर राज्य सरकार द्वारा बनाए गए आयोग की रिपोर्ट में भी सूची में बदलाव की सिफारिश की गई है। आयोग ने तो सूची में किसी जाति, समुदाय व कैटेगरी को जोड़ने व हटाने की भी सिफारिश की है। अमर उजाला का इस न्यूज आर्टिकल में लिखा है, सत्तर वर्ष से फायदा ले रहे महानुभावों के वारिसों को न मिले आरक्षण। अमर उजाला के इस न्यूज आर्टिकल में आगे लिखा है, Supreme court ने कहा है कि आरक्षण का लाभ उन महानुभावों के वारिसों को नहीं मिलना चाहिए जो सत्तर वर्षों से आरक्षण का लाभ उठाकर धनाढ्य की श्रेणी में आ चुके हैं। वर्षों से आरक्षण का लाभ सही मायने में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्ग के जरूरतमंद लोगों तक नहीं पहुंच पाने पर कोर्ट ने कहा, सरकार को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की सूची फिर से बनानी चाहिए। Justice Arun Mishra, justice Indira Banerjee, justice Vineet Saran, justice M R Shah और जस्टिस अनिरुद्ध बोस की पांच सदस्यीय संविधान पीठ ने कहा कि ऐसा नहीं है कि आरक्षण पाने वाले वर्ग की जो सूची बनी है वह पवित्र है और उसे छेड़ा नहीं जा सकता है। आरक्षण का सिद्धांत ही जरूरतमंदों को लाभ पहुंचाना है। संविधान पीठ ने अपने एक आदेश में कहा कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग के भीतर ही आपस में संघर्ष है कि पात्रता के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। पीठ ने कहा, सरकार का दायित्व है कि सूची में बदलाव करें, जैसा कि इंदिरा साहनी मामले में नौ सदस्यीय पीठ ने कहा था। नहीं मिल पा रहा है आरक्षण का लाभ। संविधान पीठ ने कहा कि आरक्षित वर्ग के भीतर ही सामाजिक और आर्थिक रूप से मजबूत लोग हैं। ऐसे में जरूरतमंद लोगों को सामाजिक मुख्यधारा में लाने की आवाज को लेकर संघर्ष चल रहा है। बावजूद इसके उन्हें आरक्षण का सही मायने में लाभ नहीं मिल पा रहा है, इसे लेकर आवाजें उठ रही हैं। यह है मामला। कोर्ट ने सिफारिश आंध्र प्रदेश के अनुसूचित क्षेत्रों में शिक्षकों की भर्ती में अनुसूचित जनजातियों को सौ फीसदी आरक्षण देने के फैसले को असंवैधानिक करार देने के फैसले में की है। पीठ ने कहा है कि वह वरिष्ठ वकील राजीव धवन की इस दलील से सहमत हैं कि आरक्षित वर्गों की सूची पर पुनः विचार करने की जरूरत है। आरक्षण प्रतिशत में बिना छेड़छाड़ की सूची में बदलाव है संभव। पीठ ने कहा कि आरक्षण प्रतिशत के साथ बिना छेड़छाड़ के सूची में बदलाव किया जा सकता है, जिससे सही मायने में जरूरतमंद को लाभ मिल सके, न कि उन्हें जो सूची में शामिल होने के बाद आरक्षण का लाभ उठा समाज की मुख्यधारा में आ चुके हैं।
यह है मामला। इसके बाद में राज्यों में आयोगों ने भी की थी सिफारिश। पीठ ने कहा कि ऐसा देखने को मिला है कि राज्य सरकार द्वारा इस संबंध में बताए गए आयोग की रिपोर्ट में सूची में बदलाव की सिफारिशें की गई है। आयोग ने सूची में किसी जाति, समुदाय व श्रेणी को जोड़ने या हटाने की सिफारिश की है। जहां ऐसी रिपोर्ट उपलब्ध है वहां राज्य सरकार मुस्तैदी दिखाकर तार्किक तरीके से इसे अंजाम दें। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट का ये अच्छा फैसला है। ये लागू होने से सभी जरूरतमंदों को आरक्षण का लाभ मिलेगा, चाहे वो किसी भी कैटेगरी में आते हों। इसके बारे में जैसे ही कोई और अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।